हाई फ्रेंड वेलकम टू गेम ओफ इनिंग जैसा कि स्मैक डाउन का एपिसोड आज खतम हो चुका है वहीं आज के एपिसोड के बाद कुछ बड़ी अपडेट सामने निकल कर आई है उसी के बारे में सम वीडियो में बात करेंगे महीं स्मैक डाउन ओफ एर होने के बाद भी एक बड़ा मैच हुआ उसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में आई होप वीडियो आपको पसंद आएगी तो बढ़ते हैं वड़ोई तरफ शुरू करते हैं वीडियो बेल बजा के आज हुई स्मैक डाउन के में इवेंट में हमें रोमन रेंज का सेगमेंट दिखा जहां अटेकर के तोर पर अभी रोवन सामने आए और अब सब को लग रहा है कि इसके पीछे डैनियल ब्राइन का ही दिमाग होगा बट डैनियल ब्राइन ने इससे इंकार कर दिया है इसके बाद रिंग में रोमन रेंज ने डैनियल ब्राइन को इस प्लियर देर डाली और रिंग में धेर कर दिया यहां तक हम सब ने देखा था बट इसके बाद स्मैक डाउन ओफ यर हुई इस साल का Hell in a Cell पीपीवी अक्टूवर में होगा इस पीपीवी को लेके एक बड़ा मैच एडवर्टाइस करा जा रहा है जो कि युनिवर्सल टाइटल के लिए है इतना ही नहीं ये मैच इंसाइड हैल इनसेल में हो सकता है युनिवर्सल टाइटल के इस मैच में दफिंड यानि की ब्रेव वाइट को एडवर्टाइस करा जा रहा है बता जा रहा है कि ब्रेव वाइट हैल इनसेल पीपीवी से पहले युनिवर्सल टाइटल पिच्चर में एंटर होंगे और उस टाइम के यूनिवर्सल चैंपियन को चैलेंज करेंगे टाइटल के लिए हलांकि अभी ये साफ नहीं है कि ब्रेवाइट के सूपर स्टार के सामने उतरेंगे अब वो सैथ रॉलिंस हो सकते हैं और ब्राउन स्ट्रॉमें भी हो सकते हैं वैसे अगर ब्रेवाइट उनिवर्सल टाइटल पिच्चर में आते हैं तो वाकई हलेनस सैल पीपीवी का वन अफ दा बैस्ट में साबित हो सकता है अलंकि अभी ये रूमर्स हैं इस तरह की रूमर्स अकसर किसी पीपीवी के आने से पहले आते हैं उसमेंसे कुछ रियल होते हैं और कुछ रियल नहीं होते हैं अब देखते हैं कि ब्रेवाइट उनिवर्सल टाइटल पिच्चर में दिखते भी हैं नहीं वीडियो छोटी थी बट काम की अपडेट थी वैसे आपको क्या लगता है सैथ रॉलनेज वर्सिस ब्रेवाइट बेस्ट होगा या ब्राउन स्टॉमन वर्सिस ब्रेवाइट बेस्ट होगा कमेंट करके जरू बताएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही पसंद आए तो लाइक ओड शेर करें